Hello students, welcome to Embibe Achieve Defence Exams YouTube channel. आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपने एग्जाम की तैयारी जोर शोर से कर रहे होंगे, क्योंकि CDS का एग्जाम आप जानते हैं कि 4 सितंबर 2022 को होने वाला है और दिल की धड़कनें लगातार तेज बढ़ती जा रही होंगी, क्योंकि आपके ऑफिसर बनने के सपने में अब महज कुछ ही हफ्तों की देरी बची है। तो अपने आप को आप जो हैं अब वर्दी में देखना शुरू कर दीजिए, क्योंकि किसी इंडियन आर्मी के एक ऑफिसर ने बड़ी खूबसूरत बात कही थी कि two stars on my shoulders are better than millions in the sky. लेकिन बेटा सपने तो आपने देख लिए, लेकिन उन सपनों को पूरा करने के लिए आपने पढ़ाई तो कर ली, लेकिन पढ़ाई को टेस्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पहले खुद को सेल्फ इवैल्यूएट करना होगा। और CDS का जो एग्जाम 4 सितंबर को है, उसके लिए टीम Embibe आपके लिए कुछ बहुत शानदार चीजें लेकर आ रही है। <clears throat> तो सबसे पहले देखिए, तीन आज बड़ी खबरें हैं आप लोगों के लिए। पहली खबर देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आज की पहली बड़ी खबर हमारे लिए क्या है। तो आज की पहली बड़ी खबर यह है कि बच्चों cds ota 2 2022 जो है, इसका Maharevision सीरीज हम शुरू करने जा रहे हैं। Maharevision सीरीज शुरू होगी 17 अगस्त से 30 अगस्त के बीच। तो 17 अगस्त से 30 अगस्त के बीच Maharevision है। और कहते हैं बेटा ये अग्नि परीक्षा है, आपने जो पढ़ाई की है, कितनी की है, कैसी की है, क्या आप वाकई एग्जाम के प्रेशर को झेल सकते हैं या नहीं झेल सकते हैं। भाई बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो पढ़ने में बहुत तेज हैं, सारी चीजें पढ़ी हैं, लेकिन एग्जाम में जाकर के पता नहीं कुछ नर्वसनेस हो जाती है। तो आपने देखा होगा कि कहते हैं ना, कोई भी चीज बड़ा इवेंट होने से पहले उसकी मॉक ड्रिल करना बहुत ज्यादा जरूरी है। जब शहरों में आप देखते होंगे राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री आते हैं तो उनकी सिक्योरिटी के मॉक ड्रिल्स होते हैं ताकि उस दिन कोई हादसा ना हो। तो उसी तरह एग्जाम का भी मॉक ड्रिल होना बहुत ज्यादा जरूरी है। <clears throat> और 17 अगस्त से 30 अगस्त के बीच हमने क्या किया है, आपके लिए बेटा 10 All India Mock Test रखे हैं, 10 complete all India mock test. मतलब ये बिल्कुल वैसे ही होंगे जैसे आपके एग्जाम हॉल के दिन होता है, बिल्कुल वैसा। और 10 टेस्ट प्रैक्टिस कराए जाएंगे पूरे पूरे, मतलब इंग्लिश के 10 टेस्ट आपको प्रैक्टिस यहां पे कराए जा रहे हैं। और हर टेस्ट में आप जानते हैं 120 क्वेश्चन है, मतलब सीधे सीधे इंग्लिश में आपके 1200 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होगी।
जनरल स्टडीज के आपके 10 टेस्ट हैं, आप जानते हैं 120 क्वेश्चन हैं, तो सीधे सीधे 1200 क्वेश्चन भाई साहब यहां पर हो गए। और मैथ्स के आपके जो हैं 10 मॉक टेस्ट, क्योंकि मैथ्स में 100 ही क्वेश्चन आते हैं, तो आप देख सकते हैं कि 1000 क्वेश्चंस मैथ्स के। सो टोटल जो है बच्चों आपको यहां पर 3400 क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराए जाएंगे 17 अगस्त से लेकर 30 अगस्त के बीच। मतलब मंडे टू फ्राइडे ये session चलेगा और इसमें आपके इन 14 दिनों में 10 हमें वर्किंग डेज मिलेंगे, तो 10 मॉक टेस्ट आपके हैं। <clears throat> अब आप पूछेंगे सर टाइम क्या है? टाइम मैं बच्चों बता देता हूं आपको ताकि आप बिल्कुल तैयार रहें अभी से। टाइम यह है बच्चों कि आपका जो शेड्यूल है वो ये है कि जैसे एग्जाम में होता है, पहले इंग्लिश का पेपर होता है, फिर जीएस होता है, फिर ओटीए वाले चले जाते हैं और जो CDS वाले होते हैं वो मैथ्स भी देते हैं। तो सुबह जो है बच्चों आपको 9 से 12 अंग्रेजी का session है, 9 से 12 अंग्रेजी का session है। तो 9 बजे से 12 बजे तक अंग्रेजी का पूरा मॉक टेस्ट डॉक्टर अमित सिसोदिया कराएंगे। फिर 1 घंटे का ब्रेक है, खाना खा लो, थोड़ा सा आराम कर लो, और उसके बाद 1 बजे से 4 बजे तक जनरल स्टडीज है। तो यहां पर आप देखेंगे 4 बजे हमारे ओटीए वाले बच्चे जो हैं वो फ्री हो जाएंगे और उसके बाद फिर 1 घंटे के ब्रेक के बाद 5 से 8 जो है मैथ्स का होगा, जिसमें साकेत शर्मा सर आएंगे। तो इंग्लिश जो है डॉक्टर अमित सिसोदिया, 1 से 4 में जनरल स्टडीज जिसमें मैं, और 5 से 8 में मैथ्स। अब ये तो बात 30 तारीख तक हो गई। उसके बाद भी कुछ दिन बचते हैं, 31, 1, 2 और 3। देखो 3 तारीख तो मैं हमेशा बच्चों से कहता हूं कि एग्जाम से एक दिन पहले कुछ पढ़ाई नहीं करनी है, खुद को रिलैक्स करना है। कहते हैं जो चीज पसंद हो वो करो। तो 4 तारीख को एग्जाम है तो 3 तारीख को आपको आराम करना है, जो पसंद है वो करो। मूवी देखनी है मूवी देखो, गाने सुनने हैं गाने सुनो, दोस्तों से मिलना है मिलो, कुछ अच्छा खाना है खाओ, लेकिन 3 तारीख को कुछ ना करो। अब 31, 1 और 2 क्या है? ये है भैया लास्ट मिनट का रिवीजन। लास्ट मिनट का रिवीजन है और ऐसा है कि आप सोच नहीं सकते जो हम करने जा रहे हैं। भारत के इतिहास में होगा ये पहली बार। यहां पर भाई साहब 31, 1 और 2 ये 3 दिन जो है 72 घंटे क्लास ही नहीं बंद होगी। 72 घंटे भाई साहब क्लास ही नहीं बंद होगी। 12 session 6 घंटे के आएंगे, 12 session 6 घंटे के, <clears throat> 72 घंटे क्लास नहीं बंद होगी। अब आप कहोगे सर पागल हैं क्या जो हम 72 घंटे पढ़ेंगे? बिल्कुल नहीं पढ़ना है भाई साहब। हमने क्या किया है ना, 72 घंटे क्लास पढ़ाएंगे। अब होता क्या है कि एक बच्चे ने कहा कि सर हमने पॉलिटी हिस्ट्री पढ़ ली, ज्योग्राफी बची है, <clears throat> मैं लास्ट मिनट में ज्योग्राफी प्रैक्टिस करना चाहता हूं। एक कहेगा सर लास्ट मिनट में मैं एडवांस मैथ्स करना चाहता हूं। एक कहना चाहेगा सर मैं क्या करना चाहता हूं, मैं लास्ट मिनट में वोकैब को करना चाहता हूं। एक कहेगा सर मुझे तो हिस्ट्री करनी है, एक कहेगा मुझे पॉलिटी करनी है। तो मैंने क्या किया है कि जो भी यूनिवर्स है CDS exam का पूरा इन 72 घंटे में ले लिया है। अब आप देखो पसंद करो, चूज करो, भाई मुझे ये पढ़ना है। बहत्तर घंटे का ये मतलब थोड़ी ना कि पूरे बहत्तर घंटे आप पढ़ेंगे। इन बहत्तर में से हो सकता है आपके काम के चौबीस घंटे हों, किसी के काम के चार घंटे हों, किसी के काम के बीस घंटे हों, किसी के काम के चालीस घंटे हों, किसी के काम के साठ घंटे हों। तो अपने हिसाब से चुनो भाई साहब, लेकिन तैयारी करो। तो अब आपको शेड्यूल मैं दिखाऊंगा तो आप देख के खुश हो जाएंगे, इस तरह से हमने बनाया है। अब इस शेड्यूल को अगर आप देखेंगे तो देख के खुश हो जाएंगे। तीन दिन कैसे चलेगा देखो बच्चों, जैसे इकतीस अगस्त के दिन क्या होना है। अब इकतीस अगस्त के दिन सुबह आठ से ग्यारह English grammar by doctor Amit Sisodia. भाई किसी की ग्रामर कमजोर है तो आके पढ़ लेना। ग्यारह बजे से दो बजे तक करंट अफेयर सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर दो हज़ार इक्कीस का ये कराएंगी आफरीन अजमत मैम। फिर दोपहर दो से पांच बजे के बीच ancient history by Shweta Singh. अब आपको मान लीजिए एंशिएंट हिस्ट्री तैयार नहीं है, आके कर लो। पांच से आठ बजे के बीच English vocab by doctor Amit Sisodia. रात में आठ से ग्यारह पॉलिटी बाय quasif ansari, मैं मिलूंगा आपको। रात में ग्यारह बजे से दो बजे के बीच एडवांस मैथ बाय साकेत शर्मा। रात में दो बजे से सुबह पांच बजे तक भाई साहब फिजिक्स बाय आशीष कुशवाहा सर। और सुबह पांच बजे से सुबह आठ बजे के बीच डिफेंस जीके बाय रोहित ठाकुर। अब ये भाई साहब चौबीस घंटे का शेड्यूल है। मैंने कहा कि सर इस चौबीस घंटे में मेरे काम का तो ये है, मेरे काम का भाई साहब ये है और मेरे काम का ये है। तो भाई चौबीस घंटे में मेरे काम के नौ घंटे हैं, तो मैं उन नौ घंटों को यूटिलाइज करूंगा, बाकी कोई बात नहीं। हो सकता है किसी का काम का ये हो, किसी के काम का ये हो, किसी के काम का ये हो, किसी के काम का ये हो। इट डिपेंड्स कि आपको लास्ट मिनट प्रैक्टिस किसकी चाहिए। हम हर चीज करा रहे हैं, ग्रामर है, current affairs, ancient history, English, polity, advance physics, defence. अब आगे फिर आप कहेंगे सर अच्छा ये बताओ अगले दिन क्या कराओगे एक तारीख को? तो एक सितंबर को आप देखिए यहां पर आठ से ग्यारह English grammar by doctor Amit Sisodia, ग्यारह से दो इकोनॉमिक्स। अब हो सकता है किसी को लगे कि शाम को आपके एग्जाम में छह नंबर भैया छह क्वेश्चन इकोनॉमिक्स से आते हैं, तो इकोनॉमिक्स बाय आफरीन अजमत। दो से पांच किसी ने कहा सर मिडीवल छूट गया यार, कोई परेशानी लो मिडीवल हिस्ट्री कर लो। किसी ने कहा सर वोकैब का एंटोनिम सिनोनिम बच गया, कोई परेशानी नहीं, अमित सिसोदिया सर करा देंगे। किसी ने कहा सर ये अट्ठारह सत्तावन के बाद का चीज याद नहीं है, पूरी मॉडर्न हिस्ट्री करनी है, कोई बात नहीं, आ जाओ भाई, मॉडर्न हिस्ट्री भी है। एडवांस मैथ्स साकेत सर। फिर कोई कहेगा सर केमिस्ट्री छूट गई, लो भाई Ashish Kushwaha sir. Current affairs जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, रोहित ठाकुर, ठीक है, ये हो गया। फिर इसके बाद इसके बाद तीसरे दिन क्या है, तीसरे दिन देखिए फिर वही चीज, अमित सर ने क्या किया, ग्रामर फिर से पढ़ाई आपको। फिर भाई साहब सुबह ग्यारह से दो स्टैटिक जीके बाय आफरीन अजमत, क्योंकि बहुत सारे आप देखेंगे दो चार क्वेश्चन एग्जाम में स्टैटिक जीके के आते हैं, वो करा दिए जाएंगे।
दो से पांच Indian geography by Shweta Singh. अब आपको सिर्फ इंडियन ज्योग्राफी करनी है, श्वेता सिंह से मैम से कर लीजिए। पांच से आठ वोकैब अमित सिसोदिया सर कराएंगे। रात में आठ से ग्यारह करंट अफेयर्स मई जून जुलाई अगस्त मैं कराने वाला हूं। रात में ग्यारह से दो, अब लास्ट में कोई कहेगा सर अरिथमेटिक छूट गई, लो भाई कर लो। दो से पांच बायोलॉजी आशीष कुशवाहा सर, और पांच से आठ physical and world geography by Rohit Thakur. भाई साहब कुछ छोड़ा क्या? अब बताओ तुम लोग, सब कवर कर लिया। तो अब तुम्हें देखना है कि इन बहत्तर घंटे में तुम्हारे कितने काम के घंटे हैं। हो सकता है तुम्हारे घंटे छह ही हो, हो सकता है तुम्हारे काम के साठ घंटे हो, चालीस हो, चौबीस हो, तीस हो। It's your choice, do it whatever you feel like. और दो तारीख को ये होगा, मतलब ये तीन तारीख की सुबह आठ बजे खत्म होगा। उसके बाद भाई साहब जी भर के सोना, आराम करना, धोना, घूमना, दोस्ता जो भी करना है सब करो यार। दोस्तों से मिलो, खाओ पियो, ऐश करो, मौज मारो। और चार तारीख को जाकर एग्जाम दिया ना। चार तारीख को जब तुम एग्जाम देकर निकलोगे, शाम का हो रहा होगा पांच, शाम के पांच बज रहे होंगे, तो भाई साहब संडे का वो दिन होगा, संडे का दिन होगा और हम करेंगे महा एनालिसिस शाम को पांच बजे, जिसमें हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ, आंसर की और एग्जाम एनालिसिस तीनों चीज करने वाले हैं। समझ में आ गई बात? तो सत्रह तारीख से तीस तारीख के बीच महा रिवीजन, जिसमें दस All India Mock Test, इकतीस, एक और दो महातांडव, जहां सब्जेक्ट वाइज प्रैक्टिस, और चार तारीख को महा एनालिसिस। भाई साहब सिर्फ इतना भी कर लिया ना, वादा करता हूं पचास साठ नंबर एग्जाम में ऐसे ही नंबर बढ़ जाएंगे। जिसने आज तक एक शब्द भी नहीं पढ़ा होगा ना, वो भी पचास साठ नंबर ले आएगा एग्जाम में, ये वादा है। और जो पहले से पढ़ रहा है उसके पचास साठ नंबर बढ़ जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये हमारी तैयारी बढ़िया लगी होगी, और अगर अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। और आज तारीख है भाई साहब हमारी बारह, तेरह, चौदह, कोई बात नहीं, सैटरडे संडे है। पंद्रह तारीख को देश आजाद कर लो, सोलह तारीख को नॉस्टैल्जिया से बाहर आ जाना, और सत्रह तारीख की सुबह Embibe पर लाइव आ जाना। So see you all on the seventeenth morning at nine A M. Till then do take care of yourselves. जय हिंद, जय भारत एंड वंदे मातरम।
Keep imbibing. We believe in you.